नमस्कार अबनारा देख्षेन खेजी टीवी संगेरोईची आमी आनोंदो सारा भारत बोर्षो जुड़े आयुष्मान भारत डिजीटल मिशन ने सुभो सुचुना होएगलो जा रा होता है पत्तेक भारतियो नागोरिकेर डिजीटल हेल्थ कार हवे चोलों आमरा सही ओफिसियल उनुष्ठनेर वीडियो टा देखी अब वो बहुत प्रतिक्षित पला गया है जिसका हम सब को बेसबरी से इंतजार था मालने प्रधान मंत्री जी से करबत्ध निवेदन है कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का राष्ट व्यापी लॉंच करे भारत के यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 130 करोड भारतवासियों के स्वास्थ हित में एक सपना देखा सपना डिजिटल हेल्थ का जिससे एक ऐसा भारत बने जहां हर भारतिय चाहे वो देश के किसी भी कौने में हो जरूरत पढ़ने पर स्वास्थ समाधान के लिए किसी पेपर वर्क, रसीद या किसी दूसरे व्यक्ति पर आश्रित ना हो अब उसके मॉबाइल में या कंप्यूटर में ही हर वो डिटा हो जिसका लाब उठाकर वो अपनी हर स्वास्थ समस्या का नितान कर सके ये है नए भारत की नई उडान, नया अभियान, आयोश शमान भारत डिजिटल मिशन 15 अगस 2020 को लाल किले की प्राचीर से मानिय प्रधानमंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस महा अभियान का शुभारम्द किया और 6 केंदर शासित प्रदेशों के साथ मिशन के पाइलट ट्रॉजेक्ट की शुरुवात हुई डॉक्टर्स एपेंट्विंट हो, पैसा जमा करना हो, अस्पताल में परची बनवाने की भागदोड हो, तमान भिकटें नेश्नल डिजिटल हेल्थ मिशन के माद्दम से अनेक मुसीबतों से मुक्ति मिलेगी और उत्तम स्वात के लिए हमारा कोई भी नागरी सही फैसले कर पाएगा, ये विवस्ता उसे होने वाली है आज जब देश आजादी का अमरित महुत्सव मना रहा है, हर भारतवासी के लिए अमरित साबित होने वाले आयुश्मान भारत डिजिटल मिशन को राश्ट को समर्पित किया जा रहा है अब हर देशवासी स्वेच छा से अपनी युनीक हेल्थ आईडी प्राप्ट कर सकेगा जिसमें उसका पूरा हेल्थ रेकोर्ड जैसे उसकी बीमारी की जानकारी, डॉक्टर द्वारा बताई दबा की जानकारी, लैब रिपोर्ट, दाखिले और डिस्चार्ज का सारांच होगा इस युजना से नकेवल लाभार की घर से ही किसी भी जगर के डॉक्टर्ज की जानकारी ले सकेंगे, बलके वो उन से अपॉइंटमेंट ले या टेलेफोन से परामर्श कर बीमारी के उपचार के लिए सही दबा और सुजा भी ले पाएंगे इस जानकारी का डिजिटल रेकॉर्ड भी बन जाएगा जिसको लाभार्थी अपनी सुविधा अनुसार किसी अन्य डॉक्टर से साजा भी कर सकेंगे लाभार्थी के स्वास्थिसंबंदी सभी रेकॉर्ड पूरुन रूप से कोपनिय रहेंगे आयुश मान भारत डिजिटल मिशिन के अंतगत डिजिटल सूचियां होंगी जिन में अस्पताल, फार्मसी, स्वास्थिसुद्धा केंडर, डॉक्टर और सभी जरूरी लोगों को शामी किया जाएगा इसमें आद्मनिक जिकित्सा पद्धती के साथ स्राज आयुश व अन्य सभी पद्धनियां भी शामिल होंगी यही नहीं अपने हेल्थ आईडी के जरिये देश्वासी देश की अन्य सभी स्वास्थियों जनाओं जैसे PMJ, RBSK, NICSHARE, NHM आदी से भी जुड सकेंगे स्वास्थ सेवा प्रदान करने वालों को आयुश शिमान भारत डिजिटल मिशन Ease of Doing Business के नए अवसर भी प्रदान करेगा यह बस एक मिशन नहीं एक संकल्प है भारत का करना काया कल्प है स्वास्थ सेवाएं अब होंगी डिजिटल स्वस्थ होगा भारत का कल आईए डिजिटल स्वास्थ सेवाओं का लाब उठाएं स्वस्थ और सुखी भारत बनाएं तो यह तक्खन धुरे आपनारा डिजिटल हेल्थ कारेर सुभो सुचोनार अनुस्थांता देखलें तो आर समयनस्थ ना करें नीचे देया वेब साइटें गीए नीजो नीजो डिजिटल हेल्थ कार आपनारा बानिये निन तो वीडियो टे एई पर्जम तो छेलो क्यामन लागलो कॉमेंट कोरे जाना बैन भालो लागले अवस्चोई लाइक शेयर कोरवेन एबंग चानेले नोतन होले साब्सकाइब कोरेने बैन पास्थे देखा बेल आइकन के प्रेस कोरेते बैन नोटिफिकेशन पार जन्नो दाखा आवे नेक्स्ट वीडियो ते भाल थागवन सुस्त थागवन जाहिंद बंदे मातरम